हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Raj Sarkari Job 24 में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं India पोस्ट जीडीएस की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म फिलअप प्रोसेस के बारे में। भारतीय डाक विभाग में तीस हज़ार इकतालीस पदों पर दसवीं पास के लिए वैकेंसी निकाली गई है, जिसमें आप इसमें बिना एग्जाम के आपका सिलेक्शन होने वाला है। दसवीं की परसेंटेज के हिसाब से आपको इसमें सिलेक्शन दिया जाता है, मेरिट लिस्ट तैयार की जाती है। तो आज की स्टूडियो में बात करने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल से जीडीएस का फॉर्म कैसे भर सकते हैं, इसका स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस दिखाने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, आपको अपने मोबाइल से फॉर्म भरने के लिए सबसे पहले गूगल में आपको सर्च कर लेना है India पोस्ट जीडीएस। जैसे कि मैं आपको यहाँ पर लिख रहा हूँ gds online, आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद पहला वेबसाइट आपको देखने को मिलेगा India post GDS online का, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। ठीक है, यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पर आने के बाद मोबाइल से ओपन कर रहे हैं तो आपको थ्री डॉट का ऑप्शन दिया है, इसमें आपको क्लिक करना है। ठीक है, यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको अपने ब्राउज़र को डेस्कटॉप साइट में ओपन कर लेना है ताकि आपके सारे ऑप्शंस बिल्कुल अच्छी तरह से ओपन हो जाएंगे। तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं तीन आठ दो हज़ार तेईस से लेकर तेईस आठ दो हज़ार तेईस तक। ठीक है, तेईस तक, ठीक है, यानी कि तेईस अगस्त तक आप इसमें फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बात करते हैं अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो यदि आपने जीडीएस की वैकेंसी के लिए किसी भी यहाँ पर वैकेंसी के लिए अप्लाई नहीं किया है तो सबसे पहले आपको यहाँ पर आ जाना है। रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिया गया है, प्लस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर देख सकते हैं दो ऑप्शन दिए गए हैं। यदि आपने पहले रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं और आपके पास आप फॉरगोट रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं, या फिर आपको डायरेक्ट जो नए स्टूडेंट हैं तो रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो मैं आपको नई सिरे से दिखाने वाला हूँ। मैंने आपको रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक किया है तो इस तरह का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद वैलिडेट मोबाइल नंबर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं एक मैसेज यहाँ पर ओपन हो रखा है, इसमें साफ साफ बताया रखा है registration is already done this mobile number, यानी कि मैंने अभी मोबाइल नंबर डाला है वो पहले से उस पर रजिस्ट्रेशन हो रखा है। ठीक है, तो अब बात करते हैं फॉरगो रजिस्ट्रेशन या फिर अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर कैसे पता करना है इसके बारे में। इसके लिए आपको वही पेज पर आपको आ जाना है, होम पेज पर, और आपको रजिस्ट्रेशन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे एक को दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, एक नीचे वाला फॉरगोट रजिस्ट्रेशन का, तो आपको फॉरगोट रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद फॉरगोट का पेज आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर दो ऑप्शन दिए गए हैं, एक तो मोबाइल नंबर से चेंज कर सकते हैं और एक ईमेल आईडी से। दोनों आपके नए होने चाहिए, यदि पुराने हैं तो आपको दोबारा इन नए वाले चेंज करने होंगे। ठीक है, तो नए नए वाले मोबाइल नंबर है जो भी आपको पुराने आपने भरे थे रजिस्ट्रेशन करते समय, वो मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर डालना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके मोबाइल पर ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर डालना है। इसके बाद सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको मैसेज देखने को मिलेगा, registration number send you registered mobile number, ठीक है। तो आपके मोबाइल नंबर पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर सेंड कर दिया गया है। इसके बाद यहाँ से ओके के बटन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर देख सकते हैं डायरेक्ट अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक करना है। लेकिन जो भी पुराने स्टूडेंट हैं उनके लिए बता देता हूँ रजिस्ट्रेशन में डिटेल्स में आपको क्या क्या एंटर करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, ठीक है। रजिस्टर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको सबसे पहले जो भी नए स्टूडेंट हैं उनके लिए है, ठीक है, तो आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। वैलिडेट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगा। ओटीपी को वेरीफाई करने के बाद आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाएगा। इसके बाद ईमेल आईडी डालेंगे, ईमेल आईडी को वेरीफाई कर, वेरीफाई करेंगे और उस पर भी ओटीपी आएगा। ओटीपी को यहाँ पर डाल देना है। इसके बाद वेरीफाई करेंगे तो आपका यहाँ पर ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर दोनों यहाँ पर वेरीफाई हो जाएंगे, ठीक है। इसके बाद दसवीं मार्कशीट में आपके जो भी नेम है, आपका फुल नेम आपको यहाँ पर इंटर कर देना है, ठीक है। ध्यान रखना है दसवीं की मार्कशीट के हिसाब से ही आपको यहाँ पर नाम इंटर करना है। इसके बाद आपके यहाँ पर आपके पिताजी का नेम यहाँ पर डालना है। आपकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ से कैलेंडर पे क्लिक करके आपको सिलेक्ट करना है। सबसे पहले आपको यहाँ पर महीना, आपका जो भी ईयर्स है सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद महीना सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ से आपको डे सेलेक्ट करेंगे तो आपका ईयर्स है आपका यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपका जो भी जेंडर है अपना जेंडर यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर जो कम्युनिटी है, आपकी जो भी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं वो आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। यानी कि अपना जो भी जाति है वो यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको सर्किल कौन सा है, ठीक है, तो आपने दसवीं पास कौन से स्टेट से पास की है वो यहाँ से आप सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर जो दसवीं पास सेकेंडरी स्कूल है उसका पासिंग ईयर्स कौन सा है, यानी कि दसवीं आपने कौन से ईयर्स में पास की थी वो ईयर्स आपको यहाँ पर इंटर कर लेना है। इसके बाद जो कैप्चर कोड लिखा हुआ है, ठीक है, इस कैप्चर कोड को यहाँ पर सेम टू सेम यहाँ पर डाल देना है। इसके बाद सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो है रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएंगे जिसके माध्यम से आप अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। अब बात करते हैं जो पुराने स्टूडेंट हैं जिनके पास पहले से रजिस्ट्रेशन नंबर है वो कैसे अप्लाई करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसके लिए आपको यहाँ पर डायरेक्ट जो अप्लाई का ऑप्शन दिया गया है इसमें आपको क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर देख सकते हैं दो ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो आपको डायरेक्ट अप्लाई के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपका नेक्स्ट पेज ओपन होगा।
इस तरह का ओपन हो जाएगा। जो भी नए स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन करेंगे नया वाला, उसका भी यही इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपको सबसे पहले ही आपका रजिस्ट्रेशन नंबर देखने को मिलेगा, आपका सर्किल भी पहले से सेलेक्ट हुआ आएगा, केवल आपको सबमिट करना है, ठीक है। तो हम यहाँ पर अपना जो रजिस्ट्रेशन नंबर डाल लेते हैं और सर्किल यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। ध्यान रखना है कि आपको वही सर्किल यहाँ पर सेलेक्ट करना है जिस सर्किल से आप अप्लाई करना चाहते हैं। तो आपको ये पता होनी चाहिए कौन से सर्किल पर कितनी वैकेंसीज हैं, तो उसका आपको ध्यान में रखना चाहिए। उसी के हिसाब से आपको अपने सर्किल यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपके मोबाइल पर ओटीपी भेजा जाएगा, इसके लिए यहाँ से ओके के बटन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर ओटीपी को यहाँ पर डाल देना है। ये कैप्चर कोड लिखा हुआ है, सेम टू सेम यहाँ पर डालना है और नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपकी रजिस्ट्रेशन की जो डिटेल्स हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे आने के बाद आपको एड्रेस की डिटेल्स यहाँ पर डालनी होगी। सबसे पहले आपका house number, department department number जो भी है वो यहाँ पर डाल देना है। अपनी मोहल्ले का नेम डालना है, अपने गांव का नेम यहाँ पर डालना है, अपनी पंचायत या फिर डिस्ट्रिक्ट का नेम यहाँ पर डालना है। इसके बाद आपके एरिया का पिन कोड यहाँ पर इंटर कर लेना है। ये है कम्युनिकेशन एड्रेस, ठीक है, जहाँ पर आप रहते हैं, और यह है परमानेंट एड्रेस जहाँ का आपका डॉक्यूमेंट्स बना हुआ है, ठीक है। तो यानी ये दोनों एड्रेस सेम है, ये एड्रेस और ये एड्रेस दोनों सेम है, तो आपको टिक मार्क के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो दोनों यहाँ पर सेम टू सेम कॉपी हो जाएंगे। इसके बाद आता है आपकी टेंथ की डिटेल्स की क्वालिफिकेशन डिटेल्स। सबसे पहले आपको बोर्ड सेलेक्ट कर लेना है, आपने दसवीं बोर्ड कौन से ईयर्स में आपने कौन से बोर्ड से की है, ठीक है। तो यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे रिजल्ट टाइप का ऑप्शन दिए गया है, आपको मार्क यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। फिर से आपका पेज रिफ्रेश होगा और यहाँ पर मार्क में आपको डिटेल्स यहाँ पर डालनी होगी, जिसमें आपको यहाँ पर देख सकते हैं सौ में से कितनी मार्क यहाँ पर आए हैं वो यहाँ पर डालने होंगे। जैसे कि आपका यहाँ पर इंग्लिश में कितनी मार्क यहाँ पर आए हैं उसकी एंट्री आपको यहाँ पर इंटर कर लेना है, ठीक है। हिंदी में कितने आए हैं वो भी एंट्री आपको यहाँ पर करनी होगी, ठीक है। सभी सब्जेक्ट में जितने भी मार्क यहाँ पर आए हैं वो देखकर आपको अपने जो है मार्कशीट में देखकर यहाँ पर इंटर कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पर सब्जेक्ट का ऑप्शन यहाँ पर दिया गया है, सेलेक्ट सब्जेक्ट। इसके आप में आपके जो सब्जेक्ट रहा है लैंग्वेज का, इनमें से आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि संस्कृत है तो आप संस्कृत सेलेक्ट करेंगे और संस्कृत में आपके कितनी अंक आए हैं वो आपको यहाँ पर इंटर कर लेना है, ठीक है। इसके बाद आपको यहाँ पर देख सकते हैं यदि आपका सी जी पी स्कोर है तो आपको C G P score direct यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। इसके बाद सेव एंड कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे।
इसके बाद आपको यहाँ पर आपने राजस्थान से अप्लाई किया है, ठीक है। राजस्थान में कौन से डिवीज़न से आप पहला डिवीज़न लेना चाहते हैं वो आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। जैसे कि सैंपल के तौर पर हम यहाँ पर अजमेर सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो अजमेर के जितनी भी यहाँ पर है पोस्ट हैं, ऑफिस हैं, वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो इस इन सभी का प्रेफरेंस आपको यहाँ पर एक एक करके आपको यहाँ पर देना होगा। तो आपको एक एक करते हुए सारे आपको यहाँ पर प्रेफरेंस देने होंगे जितने भी प्रेफरेंस हैं। और नेक्स्ट यहाँ पर से चार तक प्रेफरेंस दिए गए हैं। तो नेक्स्ट प्रेफरेंस को भरने के लिए आपको दो वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। ये जब यहाँ पर भर जाएंगे उसके बाद तीसरे वाले ये भर जाएंगे तो ये चौथे वाले ऑप्शन पर इस तरह से पूरे के पूरे प्रेफरेंस भरेंगे तभी आपका फॉर्म आगे बढ़ेगा। और यहाँ पर आपको चेक कर सकते हैं कि कौन सी पोस्ट पर कितनी यहाँ पर वैकेंसी खाली है, यहाँ से क्लिक करके यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। सभी डिवीजन का प्रेफरेंस सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको एग्री करना है। एग्री करने के बाद लास्ट में नीचे आना है। नीचे आने के बाद से प्रोसीड करेंगे। इसके बाद आपका जो प्रेफरेंस है, एप्लीकेशन है, वो सबमिट हो जाता है। ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब आप सोच रहे होंगे कि ये फ़ोटो तो हमने फ़ोटो साइन तो अपलोड किया ही नहीं, क्योंकि ये रजिस्ट्रेशन करते समय ही मांगा जाता है, ठीक है। जब आप रजिस्ट्रेशन करेंगे लास्ट स्टेप में जाएंगे तो आपको फ़ोटो साइन अपलोड करने का ऑप्शन दिया जाएगा, तो वहाँ पर आप फ़ोटो साइन अपलोड कर लेना है। और जिसकी भी फ़ीस लगती है जनरल वाली कैटेगरी की, तो अपनी फ़ीस आपको जमा करवानी होगी, जो कि सौ रुपये फ़ीस आपको कम से कम यहाँ पर जमा करवानी होती है। बाकी कैटेगरी के लिए कोई भी फ़ीस यहाँ पर नहीं रखी गई है, ठीक है। इस फॉर्म का प्रिंट आउट लेने के लिए लास्ट में आ जाना है और प्रिंट का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पर क्लिक करके इसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, पीडीएफ में सेव कर सकते हैं अपने मोबाइल में इस तरह से, ठीक है। तो मैंने आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में प्रोवाइड करवा दी है। वीडियो में जानकारी आपको अच्छी लगी, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। कोई भी प्रॉब्लम दिक्कत आती है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएगा, आपको सोल्यूशन हैंड टू हैंड बता दिया जाएगा। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।